नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूँ आप ही के यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं friend about six upcoming IPOs के बारे में, छह upcoming ipo जहाँ पर फ्रेंड अगर हम लोग Shareholder Quota के थ्रू अगर अप्लाई करेंगे तो हम लोगों को अच्छा खासा अलॉटमेंट मिलने का चांसेस बन जाएगा। सो फ्रेंड, अगर हम लोग अभी से तैयारी करेंगे, उस शेयर को खरीद करके रखेंगे तो चांसेस बहुत बनेगा कि हम लोगों को अलॉटमेंट मिलेगा। एंड अगर अलॉटमेंट मिला फ्रेंड तो अच्छा खासा रिटर्न्स भी अच्छे खासे आने के चांसेस बनते हैं। बिकॉज फ्रेंड अभी जो IPO अभी जस्ट कंप्लीट हुआ है बजाज हाउसिंग फाइनेंस का, वहाँ पर देख सकते हैं अच्छा खासा लोगों का पैसा बना, 136% का लिस्टिंग एंड उसके बाद भी फ्रेंड अभी अपसाइड पोटेंशियल 27% का यहाँ पर एक्सपेक्ट किया जा रहा है फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ भी बहुत ज्यादा चांसेस बनता है बिकॉज जितने भी स्टॉक्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड सबका जो रहता है यहाँ पर ब्रांड काफी बड़ा है। तो फ्रेंड सबसे पहली कंपनी है वो है ONGC, oil and natural gas commission. Friend ये भी अपना IPO ला सकती है, देख सकते हैं कंपनी है ONGC green IPO and ONGC green IPO की parent company कौन होगी फ्रेंड, ओएनजीसी होगी। And ONGC Green is a subsidiary of Oil and Natural Gas Corporation जो कि स्टैब्लिश हुई थी 27 फरवरी 2024 में, जो कि फोकस करती है on renewable energy initiative including biofuels, green hydrogen and carbon capture. तो फ्रेंड अभी पूरा सरकार का, गवर्नमेंट का जो रहता है पूरा फोकस अभी किधर है, ग्रीन एनर्जी की तरफ में है। तो फ्रेंड बहुत ज्यादा चांसेस है फ्रेंड कि ओएनजीसी जो रहता है इसका भी बेनिफिट उठाने की कोशिश करेंगी। हालाँकि फ्रेंड अभी तक कोई ऑफिशियल कमेंट अभी तक नहीं आया है, अनाउंसमेंट नहीं आया है कि अभी कंपनी IPO लाने वाली है, लेकिन फ्रेंड जब तक आएगा तब तक काफी लेट हो जाएगा। इसलिए क्या करना है, बस एक शेयर ओएनजीसी का आपको खरीद करके रखना है एंड इसका शेयर होल्डर बन जाइएगा तो फिर इस कोटा से आप फिर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी है फ्रेंड वो है आपका NTPC, national thermal power corporation, जहाँ पर फ्रेंड देखिए इसका ऑलरेडी अपडेट आ चुका है। एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी IPO देखिए अपना ला रही है। एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी है वो रिन्यूएबल एनर्जी सब्सिडरी है of NTPC limited, is poised for significant growth as it aims to build a 60 gigawatt renewable portfolio over the next decade. And friend यहाँ पर ऑलरेडी जो रहता है इस कंपनी का एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी का ऑलरेडी IPO का अपडेट आ चुका है। NTPC green energy IPO holding one NTPC, अगर एक एनटीपीसी का शेयर अगर आप होल्ड करके रखते हैं तो फिर आप बन जाएँगे इसके Shareholders बन जाएँगे एंड फिर उस कोटा से फिर आप अप्लाई कीजिएगा, यानी कि फिर रिटेल से भी आप अप्लाई कर सकते हैं और उसके अलावा आप शेयर होल्डर कोटा से भी अप्लाई कीजिएगा तो आपको अलॉटमेंट मिलने का चांसेस बहुत बनता है। एंड कंपनी ने फ्रेंड ऑलरेडी देख सकते हैं यहाँ पर फाइलिंग स्टार्ट कर दी है, यहाँ पर अपडेट आ रहा है। यहाँ पर फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी है वो है आपका HDFC bank. And friend यहाँ भी जो कंपनी जो रहता है HDFC bank वो भी IPO लाने वाली है, किसका, HDFC फाइनेंशियल सर्विसेज का फ्रेंड, HDFC फाइनेंशियल सर्विसेज का। एंड इसका भी ऑलरेडी अपडेट आ चुका है फ्रेंड। आज के दिन में कंपनी ने ये बहुत बड़ा अनाउंसमेंट देख सकते हैं, 20 सितंबर 2024, 20 सितंबर को अनाउंसमेंट किया है दैट यहाँ पर IPO को लेकर के मैनेजमेंट की तरफ से अप्रूवल आ चुका है। सो देखिए बताया रहा है की meeting held on that day, आज मीटिंग हुई है, provided in an principle approval to initiate the process of listing of equity shares. तो फ्रेंड यहाँ पर लिस्टिंग ऑफ इक्विटी शेयर्स की बात हो रही है of H D B F S, H D B financial services का अब पोटेंशियल IPO. तो फ्रेंड यहाँ पर अब IPO आने का चांसेस बहुत बनता है। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, देखिए IPO का साइज जो होगा 2500 करोड़ का होगा एंड ये देख सकते हैं fresh issue of equity shares होगा, फेस वैल्यू इसका रहेगा 10 ईच रहेगा, इक्विटी शेयर्स का फेस वैल्यू 10 रहेगा। HDFC बैंक का एक शेयर अगर खरीद के रखेंगे तो हम लोगों को बेनिफिट मिल सकता है, अलॉटमेंट मिलने का चांसेस बन सकता है। नेक्स्ट कंपनी है फ्रेंड, वो देख सकते हैं वो है आपका S J V N। And friend यहाँ भी जो रहता है एस जे भी रहता है वो ये IPO ला सकती है। S J V N green energy का IPO आ सकता है। सो फ्रेंड सतलज जल Vidyut Nigam limited is also preparing to list its subsidiary S J V N green energy. S J V N की सब्सिडरी आर्म है ये S J V N green energy to raise capital for its ambitious growth plan. S J L aim to achieve an install capacity of 25,000 megawatt by 2030। तो फ्रेंड ये भी अपना IPO ला सकती है एसजेवीएन। तो यहाँ पर कैसे बेनिफिट आ सकते हैं, एसजेवीएन का एक शेयर खरीद करके। मूव करते हैं फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी जो कि आपका हीरो मोटोकॉर्प। एंड फ्रेंड इसका भी अगर एक शेयर खरीद के रखेंगे तो हम लोगों को यहाँ पर बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे, दो कंपनीज का बेनिफिट मिलेगा। सो सबसे पहली कंपनी हो गई वो आपका एथर। एथर में फ्रेंड देख सकते हैं, एथर में जो मेजॉरिटी स्टेक होल्डर है वो है आपका हीरो मोटोकॉर्प ओन करती है, 40% हिस्सेदारी ओन करती है फ्रेंड। तो फ्रेंड एथर जो है is an electric vehicle company based on Bengaluru and Hero MotoCorp जो रहता है इसकी लार्जेस्ट शेयर होल्डर है। तो फ्रेंड यहाँ भी आपको बहुत ज्यादा चांसेस बनता है, शेयर कोटा में अगर रखेंगे तो यहाँ पर अलॉटमेंट मिलने का चांसेस बनता है। उसके बाद Indian electric two wheeler maker Ather Energy files for IPO. तो ऑलरेडी यहाँ पर फाइलिंग हो चुकी है, including rupees three thousand one hundred crore fresh issue की यहाँ पर बात हो रही है। तो फ्रेंड अगर हम लोग हीरो मोटोकॉर्प का एक शेयर भी अगर रखेंगे तो हम इसका शेयर होल्डर बन जाएंगे एंड उस कोटा के थ्रू हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी जो कि अगर आप हीरो मोटोकॉर्प का शेयर रखिएगा तो फिर दूसरा क्या बेनिफिट मिलेगा, एक तो हो गया एथर, दूसरा है हीरो फिनकॉर्प। हीरो फिनकॉर्प का भी फ्रेंड IPO आने वाला है। देख सकते हैं हीरो फिनकॉर्प जो कि फाइनेंशियल सर्विस आर्म है हीरो मोटोकॉर्प की, प्लान कर रही है to go public through an IPO to raise 3668 crore. The company filed its DRHP, Draft Red Herring Prospect, with the Securities and Exchange Board of India on August 1st, 1st August 2024 को ऑलरेडी DRHP, DRHP उन्होंने फाइल कर दिया है। And IPO will be made up to दो पार्ट में रहेगा, एक ऑफर फॉर सेल रहेगा and then new issue of equity shares रहेगा वर्थ 2100 करोड़। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ इसका भी IPO होगा और एक बार फ्रेंड आरएचपी अगर फाइल हो जाएगा तो फिर अगर आप इस शेयर को खरीद भी लीजिएगा ना तो आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि डीआरएचपी क्या होता है, आरएचपी क्या होता है एंड शेयर होल्डिंग कोटा क्या होता है। इन सभी चीजों को फ्रेंड हम लोग अभी चेक करने वाले हैं। तो सबसे पहला है Shareholders Quota क्या होता है। तो फ्रेंड यहाँ पर क्या है कि अगर आप एक भी शेयर, एक भी शेयर अगर इस कंपनी का जो भी हम लोगों ने डिस्कस किया उसका शेयर खरीद के रखेंगे तो आप उसका शेयर होल्डर बन जाएगा एंड उस कोटा के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत लोगों का क्वेश्चन होगा कि मैं ऑप्शन में या फ्यूचर में इस ट्रेड को बना करके रखा हूं, ओएनजीसी का मेरे पास ऑप्शन है, फ्यूचर है, तो क्या मैं भी इसके लिए एलिजिबल रहूंगा, शेयर होल्डर बन जाऊंगा इसका? तो फिर आप नहीं बन पाइएगा, you not, you are not eligible for shareholder quota because option and future का सर्टन टाइम होता है, उसके बाद फिर एक्सपायर कर जाता है। तो आपको इसलिए क्या करना है, यहाँ अगर आप डिलीवरी में ही यानी फिर कैश में अगर शेयर को खरीद के रखिएगा तभी आप शेयर होल्डर कोटा में आप एलिजिबल रहिएगा।
अब थर्ड क्वेश्चन जाता है कि कितना शेयर खरीद कर रखेंगे, तो फ्रेंड मात्र एक शेयर, एक शेयर बस खरीद के रखिएगा, तब भी आप शेयर, Shareholder Quota के लिए आप एलिजिबल रहिएगा। तो फ्रेंड ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमेशा सब लोग पूछते हैं। अब नेक्स्ट है फ्रेंड डीआरएचपी क्या होता है। तो फ्रेंड डीआरएचपी जो होता है इसे उसका फुल फॉर्म है ड्राफ्ट रेड हियरिंग प्रोस्पेक्ट कहा जाता है, जो कि प्रिलिमिनरी डॉक्यूमेंट है, स्टार्टिंग का डॉक्यूमेंट है जो कंपनी फाइल करती है सिक्योरिटी एक्सचेंज बोर्ड सेबी को देती है before launching an IPO. IPO launch होने से पहले वो दिया जाता है। डीआरएचपी जो होता है वो प्रिलिमिनरी डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट है, स्टार्टिंग का डॉक्यूमेंट है। उसका इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हो जाता है वो है आपका आरएचपी होता है। सो फ्रेंड आरएचपी का फुल फॉर्म हो गया रेड हेरिंग प्रोस्पेक्ट, जो कि फाइनल वर्जन होता है ऑफ द प्रोस्पेक्टस। ये तभी इश्यू किया जाता है पोटेंशियल इन्वेस्टर्स को जब सेबी जो रहता है इसे अप्रूव कर देती है। अप्रूव डीआरएचपी को किया जाता है, सेबी के पास डीआरएचपी पहले जाता है, वो अप्रूव होता है, फिर आरएचपी इशू किया जाता है इन्वेस्टर्स को एंड प्लस पब्लिक को भी इशू किया जाता है। एंड जहां पर फ्रेंड इस आरएचपी में होता क्या है, it include all information from DRHP plus updated financials, issues data and other changes. RHP रहता है is available to the public and include information about the company, its operation, IPO specifics and risk associated with the company. तो जितने माइन्यूट डिटेल्स रहते हैं ना, सब कुछ आपको आरएचपी में मिल जाएगा। अब फ्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रह गया कि कब तक इस शेयर को खरीदने से हम लोग Shareholders रहेंगे। तो friend need to buy before DRHP और आरएचपी, कब तक बाय करें, डीआरएचपी से पहले खरीद के रखें या आरएचपी से पहले? तो फ्रेंड ऐसे तो आपको पहले ही खरीद के रखना चाहिए, एक ही शेयर खरीदने की बात है, ज्यादा आपको खरीदना नहीं है। लेकिन फ्रेंड अगर आपने मान लीजिए नहीं खरीदा तो पता कीजिए कि आरएचपी फाइलिंग हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर आरएचपी फाइल हो चुका तो फिर आप एलिजिबल नहीं रहिएगा। देखिए यहाँ बताया जा रहा है to be eligible for shareholders quota in IPO you need to buy shares of the parent company before the filing of red herring prospect. तो आरएचपी फाइल होने से पहले आपको शेयर को खरीदना पड़ेगा। As this is the date used to determine who qualifies for the shareholders category. तभी यही, यही डेट जब आरएचपी फाइल होता है उसी डेट को मेन डेट माना जाता है एंड उसी से कंफर्म होता है कि आप Shareholders हैं या नहीं है। Essentially you need to own the shares before the RHP is filed to the eligible, eligible for the quota. तो आरएचपी से पहले आपको खरीद करके रखिएगा तभी आप एलिजिबल रहेगा, अदरवाइज नहीं। सो फ्रेंड अभी क्या करना है, जितने भी शेयर्स को हम लोगों ने डिस्कस किया मात्र एक शेयर खरीद के रखिएगा तो आप इसके बन जाएंगे Shareholders एंड फिर उस कोटा के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। तो एक हो जाएगा Shareholder Quota से आप अप्लाई कर सकते हैं, दूसरा है रिटेल कैटेगरी से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आपके पास दो चांसेस यहाँ पर बन रहे हैं, दो, दो तरफ से आप अप्लाई कर सकते हैं। Plus different demat accounts apply कीजिएगा and plus H N I and different categories रहता है उसके थ्रू भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड Allotment मिलने का चांसेस बढ़ जाता है। सो फ्रेंड ये था complete update regarding, uh, upcoming IPOs। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.